नमस्कार, आप देख रहे हैं NewsPlus21, मैं हूं आपके साथ ललिता चक्रधारी। आज शिक्षक दिवस है। आज हम एक ऐसे स्कूल और वहां के शिक्षकों के बारे में आपको बताने जा रहे हैं जिन्होंने अपने पढ़ाने की शैली से देश का नासा, इसरो के वैज्ञानिक दिए। आज हालात ये है कि इस स्कूल में पढ़ने के लिए बच्चे 200 किलोमीटर दूर से यहाँ पढ़ने आते हैं और बच्चे व उनके परिजन कहते हैं शिक्षक हो तो ऐसे। इस स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे अपने आप को गौरवान्वित महसूस करते हैं। कभी लाल आतंक के कारण संवेदनशील क्षेत्र माने जाने वाले फरसगांव ब्लॉक का जवाहरलाल आदर्श स्कूल 44 साल का सफर तय कर चुका है। इन 44 सालों में कई उतार चढ़ाव देखा, लाल आतंक की दहशत गर्दी भी देखी, पर यहाँ के शिक्षकों ने अपना उद्देश्य नहीं भूला और छात्र छात्राओं को उनके लक्ष्य की ओर बढ़ाते रहे हैं। स्कूल के प्राचार्य बीके अटभैया ने बताया कि इस स्कूल की स्थापना जुलाई उन्नीस सौ उन्यासी में हुई है। लाल आतंक के अंधेरे के बीच यहाँ के शिक्षा हिम्मत नहीं हारे, अंधेरा हटाकर लोगों के जीवन में उजाला भरते रहे और हर हालात में देश के भावी पीढ़ी तैयार करने में जुटे रहे। स्कूल की स्थापना के 44 साल के सफर में यहाँ के शिक्षकों ने देश और क्षेत्र की सेवा के लिए सैकड़ों इंजीनियर, आईएएस, आईपीएस के साथ साथ नासा और इसरो के लिए वैज्ञानिक गढ़ चुके हैं।
देखिए, स्कूल को संचालित हुए आज लगभग 44 वर्ष हो रहे हैं और इन 44 वर्षों के सफ़र में आ, ये जो विद्यालय है वो बहुत सारे घटना, दुर्घटना आदि को भी देखा है, चूँकि ये क्षेत्र बहुत संवेदनशील क्षेत्र रहा है और ऐसी स्थिति में भी हमारे इस जो विद्यालय है वो इसमें पढ़ने वाले जो बच्चे हैं, जो भी बच्चे पास आउट हो रहे हैं, उनमें जैसे आ, नासा, इसरो जैसे आ, सेंटरों में वैज्ञानिक हो चुके हैं। उसी तरह कई आईएएस ऑफिसर हुए हैं, कई आईपीएस, कई आईईएस, उसी तरह राज्य प्रशासनिक सेवा में भी बहुत सारे बच्चे गए हुए हैं। आपके डॉक्टर और इंजीनियरों की संख्या तो बहुत ज़्यादा है या इस विद्यालय से जो पास आउट हो रहे हैं। और उसी तरह पुलिस के जो आ, सेवा में भी खासकर जो टीआई है, एसआई है, ऐसे पदों पर भी बड़ी संख्या में बच्चे जो है पास आउट होकर आ, अपना सेवाएं दे रहे हैं। उसी तरह प्रोफेस एक्चुअल में आ, इन क्षेत्र की जो संवेदनशीलता के होते हुए भी मैंने ये देखा इन 44 वर्षों के इतिहास में इस विद्यालय का कि ऐसे हो, होने के बावजूद भी यहाँ पे बच्चे बड़ी संख्या में दूर दराज से आकर बड़े अच्छे ढंग से अपना प्रशिक्षण प्राप्त कर रहे हैं और ऊंचे-ऊंचे पदों पे जो है वो पदस्थ होते जा रहे हैं।
मेन मोटिव क्या है स्कूल का?
ये हमारे विद्यालय के लिए बहुत बड़ी उपलब्धि रही है।
जिले के साथ साथ दीगर जिले के बच्चों की पसंदीदा और प्राथमिकता यही स्कूल है। यहाँ के परिणाम और उपलब्धियों को देखते हुए दूसरे जिले के बच्चे भी इस उम्मीद से यहाँ पढ़ने आते हैं कि वे अपना लक्ष्य पा सके। वर्तमान छात्र अनुराग खरे ने कहा कि मेरा सौभाग्य है कि वे आदर्श स्कूल में पढ़ रहे हैं। वे वैज्ञानिक बनने की चाहत लिए 100 किलोमीटर से ज़्यादा की दूरी तय कराया है। तो वहीं लखनलाल नेताम ने कहा कि यहाँ के शिक्षक जिस तरह से पढ़ाते हैं उससे हम अपने लक्ष्य को पाने की हिम्मत रखते हैं।
हाँ, मेरा नाम अनुराग खरे है। मैं सर, मेरे पेरेंट्स भी यहाँ से पढ़े हैं सर, और प्रेरणा देते हैं कि सर ये स्कूल बहुत अच्छा है, यहाँ बहुत सी सुविधा है और यहाँ के सर जो हैं अभी बहुत पुराने सर हैं जिनसे इनको बहुत अनुभव अनुभव है और इस स्कूल से बहुत सारे होनहार छात्र निकले हैं जो अभी आई ए एस और डॉक्टर, इंजीनियर्स, वैज्ञानिक हैं सर। ये देश में बहुत देश को गौरवान्वित कर रहे हैं। मैं सर आई ए एस बनना चाहता हूँ। मेरा लक्ष्य यू पी एस सी है।
तो यह
हमारे स्कूल से सर लगभग सात आई ए एस बन चुके हैं सर, I P S हैं सर।
इस तुम्हारे प्रेरणा स्रोत हैं।
सर सर यही हमारा प्रेरणा स्रोत है और हम भी अब अपने देश के लिए कुछ करना चाहते हैं, स्कूल के लिए, अपने गाँव के लिए।
सर मेरा नाम लखन लाल नेताम है। सर हमने देखा है कि यहाँ के जो पढ़ने वाले विद्यार्थी हैं वो आगे जा जाके डॉक्टर, इंजीनियर्स ऐसे बड़े बड़े पदों पर जाते हैं और उसके साथ ही यहाँ यहाँ का जो पढ़ाई की व्यवस्था है वो बाकी स्कूलों की अपेक्षा बहुत ही अच्छा है। तो मुझे लगा कि मैं यहाँ आ सकता हूँ। तो और उसके साथ ही मेरे घर वाले भी बताए कि यहाँ का स्कूल बहुत ही अच्छा है, इसलिए मैं यहाँ आया सर। सर मैं आगे जाकर एक अच्छा डॉक्टर बनना चाहता हूँ और लोगों की सेवा करना चाहता हूँ सर।
होनहार बच्चों को पढ़ाने में शिक्षकों को भी मजा आता है। कक्षा में पढ़ाने के दौरान पूछे गए सवाल का जवाब तत्काल मिल जाए तो शिक्षक भी बच्चों को बड़ी लगन से पढ़ाते हैं। स्कूल की शिक्षिका आर डी जेकब कहती हैं कि यहाँ के बच्चों में प्रतिभा है, इन्हें पढ़ाने में काफी मजा आ रहा है।
मैं रचना जेकब अंग्रेज़ी की व्याख्याता हूँ।
1996 से मैं इस शाला में आई और मैंने यहाँ पर बहुत सारे बच्चों को देखा जो बहुत ही प्रतिभाशाली हैं और बहुत ही टैलेंटेड हैं और यहाँ पर ज़रूरत है कि बच्चों को किस तरह हम निखारें। तो मैंने देखा टीचर्स में वो योग्यता है, टीचर्स में वो पोटेंशियल है कि वो किस तरह बच्चों को आगे बढ़ाते हैं। और यहाँ के मैंने एक चीज़ देखी, यहाँ अप हमारी संस्था में तीन मूल मंत्र हैं, ज्ञान, खेल और मंच। और मैंने देखा यहाँ पर बच्चे ज्ञान में भी उतने आगे चलते हैं, जिस तरह से हम उनको ज्ञान देते हैं, उनको कुछ सिखाते हैं, वो उस चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से पकड़ते हैं, क्योंकि ये ऐसी शाला है जो एंट्रेंस एग्ज़ाम के तहत सिलेक्शन के थ्रू ये बच्चे हमारे आते हैं। तो इनमें उतनी पोटेंशियल होती है कि वो इस चीज़ को बहुत जल्दी से एक्सेप्ट करते हैं। जी, और खेल के द्वारा मैंने देखा बच्चे हमारे राजकीय स्थल स्तर पर और नेशनल लेवल पे भी खेल में जाते हैं और ये हमारी बहुत बड़ी उपलब्धि है। और यहाँ पर हमारे बड़े-बड़े ऐसे कार्यक्रम चल रहे हैं जैसे कि एनएसएस, एनसीसी और अटल टिंकरिंग लैब है जहाँ इनोवेशन के काम होते हैं। साइंस के बड़े-बड़े फील्ड्स में हमारे बच्चे बहुत आगे जा रहे हैं। और आपने देखा होगा हमारे पुराने बच्चे और अभी के भी बच्चे प्रयास में जा रहे हैं, जो अलग-अलग स्कूल्स में कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में फेस करते हैं उसको एग्ज़ाम्स, और इस तरह से वो अपने टैलेंट को बढ़ाते जा रहे हैं। उनमें बहुत योग्यता है मैंने देखा, और हमारे शिक्षकों की बहुत बड़ी जवाबदारी बनती है कि हम अपनी जिम्मेदारियों को समझें और इसी तरह से अपने काम को करते रहें। तो हम गवर्नमेंट के टीचर्स हैं, लेकिन हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम मेहनत करें और बच्चों को एक मुकाम तक लेके जाएँ ताकि वो और भी और भी ज़्यादा सफलता हासिल कर सकें।
फरसगांव से रामकुमार भारद्वाज की रिपोर्ट। ऐसी तमाम जानकारी से लगातार अपडेट रहने के लिए देखते रहिए NewsPlus21, आपके हक की बात।